तो जैसा कि आपने देखा कि काफ़ी ज़्यादा दुख का माहौल था और सोते सोते काफ़ी ज़्यादा लेट भी हो गया था, पर एक बात है, दुख में नींद अच्छी आती है तो मुझे लगा नहीं था मैं सुबह उठ पाऊंगा, पर आठ बजे मेरी नींद खुल गई, पर मैं वापस सो गया और फिर थोड़ी देर बाद मैं दोबारा उठ गया और इस बार मैं दोबारा ना सो जाऊँ इसलिए मैंने तुरंत जाके रोशनी अपने मुंह पे मार ली। झटाका, मजा बहुत आया पर रोशनी मुंह पे मार। फिर बिल्कुल भी विलंब ना करते हुए साढ़े नौ बजे हम जिम के लिए रेडी हो गए और निकल गए पूरे तैयार होके। आज तो फुल वर्कआउट करेंगे। पर मैं ये भूल गया था कि आज शनिवार है, इसलिए हमें लेग्स मारने पड़ेंगे। मुझे लेग्स मारने में बहुत आलस आती है पर मजा भी आता है। तो स्क्वाट मार के हमने वेटेड स्क्वाट मारी और इतने दिन बाद लेग्स की एक्सरसाइज करने की वजह से मेरे पैरों ने तो दम ही तोड़ दिया, इतनी तेज दर्द कर रहे थे, पर हमने हार नहीं मानी, हम करते गए। फिर हमने मारे लेग प्रेस। एक समय था जब मैं इतना वेट उठाता था और आज ये दो प्लेट में मेरी जान निकल रही है। और जब ये जान निकलती है तो असली गिल्ट होता है कि काश जिम ना छोड़ा होता तो अभी भी उतना वेट उठता। और फिर हमने ये वाली एक्सरसाइज करी जिसमें पैर वापस खींचे और इसमें पैर हमने आगे की तरफ धकेले। एक तो लेग्स की एक्सरसाइज भी बहुत जरूरी है, वरना बॉडी कुछ ऐसी हो जाती है। और इसी से हमें motivation मिलती है। तो हमने पहले काफ की एक्सरसाइज करी, फिर हमने थोड़ी देर घोड़ा भगाया। इस एक्सरसाइज में मजा तो आता है पर इससे कभी कभी नस भी चढ़ जाती है और बहुत दर्द होता है।
और अब दर्द की बात आ गई है तो असली दर्द होता है स्ट्रेचिंग में। भाई साहब ये जो हमारे ट्रेनर है ना, ये पूरे शरीर की हड्डियां चटका देते हैं जब लेग्स की एक्सरसाइज होती है ना। पैरों में से जान अगर होती ना तो वो पूरी निकाल देते हैं, आत्मा निकल के भग जाती है। और उसके बाद बहुत मजा आता है जब ये पूरी की पूरी स्ट्रेचिंग खत्म हो जाती है। पर ये जब होती है तो पूरा जिम मेरी आवाजें सुनता है, आ छोड़ दो सर बस, आ।
एकदम प्राउड फील हो जाता है लेग्स करने के बाद तो। और ऐसे जब निचोड़ा जाता है उस वक्त दर्द होता है, निचोड़ने के बाद एकदम स्वस्थ फील होता है, एकदम फ्री फ्रेश, you know uncle जैसी बातें करता हूँ मैं कभी कभी।
और फिर हमने हमारी स्कूटी पकड़ी और हम निकल गए अपने घर की ओर। घर की ओर जाते वक्त बस हमें बीच में फंसी हुई दिखी। अंकल के पीछे एक कार लगी हुई थी, अंकल निकाल नहीं पा रहे थे, तो मैंने वही काम किया जो हर कंडक्टर करता है, आंदो आंदो आंदो। और हमें घर आने में लेट हो गया था और साढ़े बारह बज चुका था। और स्कूटी से आने की वजह से मेरी हालत टायर में चिपके हुए काले कचरे जैसी हो गई थी। ये देख सकते हो धूल धमास। और भाई डाइट लेने में मुझे बड़ी आलस आती है, तो मैंने घर आके मेरी मम्मी के द्वारा बनाए गए टेस्टी टेस्टी मंगोड़े खा लिए। और मंगोड़े खा के नहा के हम बाहर आए जब तक दो बजने में दस मिनट बचे थे और जब तक खाना भी आ गया था। अब मैं सोच रहा था पहले बाल जमाऊं या खाना खाऊं, तो मैंने चूज किया पहले बाल जमा लेते वरना बाद में जमेंगे नहीं। और ये आ गया मैं राजा बाबू के घोड़े की पूंछ बन के, थोड़ा सा तो सुंदर लग रहा है। और आज हमने खाना खाते खाते देखा जुजुत्सु काइसेन सीजन टू, नया एपिसोड हर हफ्ते आता है तो हर हफ्ते देखते, काफी प्यारा एनीमे। और साढ़े तीन बज चुके हैं, हमने कुछ भी नहीं किया है और मैं सोच रहा हूँ क्या क्या निपटा पाऊंगा आज मैं। थोड़ा थोड़ा मेरा सर भी दर्द कर रहा है, पर let's go, पहले सेटअप शुरू कर देते हैं। और जैसे ही हमने तुरंत कैमरा निकाला कि कैमरे की स्टोरेज भर चुकी थी, मतलब मेमोरी कार्ड की, पर वो खाली करके हमने तुरंत शूट कर लिया। और शूट करके जब वीडियो एक्सपोर्ट हो रही थी तो बैठ के पड़े आपके प्यारे प्यारे कमेंट। तो प्लीज ऐसे ही प्यारे प्यारे कमेंट करते रहे, मुझे मोटिवेट करें, सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, काफी खुशी होती है। और फिर टाइम हो चुका था छह बज के दस और व्लॉग डालने का भी टाइम हो रहा था, तो हमने जल्दी से अपने व्लॉग पे डबिंग करना शुरू कर दी।
तो फिर हमने हिमांशु से बोला कि तेरी ऐसी की तैसी।
ये वाली डबिंग मैंने काट दी थी इसलिए वीडियो में नहीं दिखेगी। फिर मैं ताला मार के निकल गया कुछ काम। फिर मुझे याद आया कि मैं पानी की बोतल नहीं लाया। और गेस करो मैं कहाँ जा रहा हूँ। <laughs> रोज की तरह डीबी मॉल। मेरे को डीबी मॉल से बड़ा प्यार है क्योंकि भोपाल में और कहीं अच्छा मॉल है ही नहीं, एक ही मॉल है डीबी मॉल। रात में इतने लोग आते हैं डीबी मॉल, मुझे आज पता चला।
क्या बोलूं, क्या मैं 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 बोलूंगा ना। तो दोस्तों हम लोग डीबी मॉल आए थे रात में और आज हमें हमारी फैन मिली है क्योंकि बहुत खुश हो गई है मिलके, मुझे भी बहुत अच्छा लगा मिलके। क्या नाम है आपका?
तनु तो तन्नू से मिलके मुझे आज बहुत अच्छा लगा। कहाँ से रहते हो? भोपाल में? चलो बढ़िया, ऐसे ही मिलते रहिए अच्छा लगता है मुझे।
और उसके बाद मैंने सोचा कि आप लोग मुझसे मिलने में इतना डरते क्यों, घबराते क्यों, और जो लोग मिलते हैं वो थोड़े कांपते से रहते हैं। यार मैं आप ही के जैसा हूँ, आपका दोस्त हूँ, घबराया मत करो, मुझसे खुशी से आके मिला करो, मुझे अच्छा लगता है। यहाँ पे जो मैंने बोला वो सुनाई नहीं देगा क्योंकि बहुत आवाज आ रही थी। और फिर मैं जब ये ताज के सामने से निकल रहा था तो मैंने सोचा यहाँ पे लोग रुकते हैं, इतना पैसा देते हैं सामने के व्यू के लिए, और सामने क्या है, नाला, नाले के लिए इतना ज्यादा पैसे देते हैं। लिटरली ताज में पचपन हजार से लेकर एक लाख तक के रूम है, नाला देखने के लिए इतना पैसा। ओ मैं लेट हो गया, शिट। फिर हम बहुत जल्दी से पर सेफ्टी के साथ अपने घर पहुंचे। और आज मेरे को ऐसा लग रहा है कि शायद मुझे डांट पड़ने वाली है, क्योंकि लेट मैं नॉर्मली होता नहीं हूँ। मेरे घर में आने का टाइम होता है आठ बजे, एनी how मुझे घर आना होता है। और मैं जैसे जैसे ऊपर चढ़ रहा था मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि मेरे मम्मी पापा सामने बैठे होंगे कुर्सी पे, और हाँ वो दोनों मेरे सामने बैठे थे कुर्सी पे, और मैं जा रहा था एक्सपेक्ट करके कि कुछ तो मुझे बोलेंगे।
और मंडली क्या चल रहा है?
खाना खा के बैठे हैं ठंडी ठंडी हवा में।
मैं तो लेट हो गया आज।
तो लेट हो जाएगा रोज।
क्या?
ही ही ही, ज़्यादा माइंड नहीं किया गया मेरा लेट होना।
और तूने वीडियो में बोला था ना कि मम्मी का सूट सूट नहीं कर पाए, रजनी हमारे पीछे पड़ गई।
क्या? हाँ। क्या?
और उसको टाइम नहीं है तो मेरे को मैं बता देती हूँ, मैं तुम फोटो दिखा देती हूँ, पसंद कर लो।
अब वो कॉल पे बेचारी क्या क्या करेगी?
मैंने कि पैसा बता दे कि क्या करोगे पैसा, कि मैंने क्या मैं पता तो होना चाहिए कितने का है।
हाँ। सरकारी नौकरी है ना तो इसीलिए मजे हैं। और क्या?
जब भी मैंने पूछ लिया, मैंने पैसे बता दे, लिख के भेज दिया।
क्या बता दिया,
यहाँ पे बात चल रही थी कि मेरी बहन ने मेरी मम्मी के लिए सूट ऑर्डर कर दिए थे, जो कि अच्छी बात है। और अब टाइम हो गया था नौ बज के पंद्रह मिनट और हम वीडियो अपलोड कर रहे थे अपनी, जो कि बहुत लेट हो गई थी। और सॉरी दोस्तों मैं लेट हो गया, पर जैसे ही आप वीडियो देखें तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, इससे हमारी वीडियो को रीच ज़्यादा मिलेगी और हमारा वन मिलियन का टारगेट जल्दी पूरा होगा। क्योंकि जितना मुझे पता है व्लॉग चैनल पर मिलियन सब्सक्राइबर होना बहुत मुश्किल है और अभी तो हमारे दस हज़ार भी नहीं हुए। फिर हमने खिचड़ी खाई, पर
दोस्तों खिचड़ी तो हमने खा ली पर पेट नहीं भरा और खिचड़ी मुझे ज़्यादा कुछ खास नहीं लगी, तो अब सोच रहा हूँ मैं मैगी बनाता हूँ और टाइम मैं बताता हूँ आपको अभी कितना हो रहा है।
रात के बारह बजे मेरे अंदर का मैगी का भूखा जाग गया था। फिर हमने थोड़ा सा डांस किया इस खुशी में कि रात में मैगी बनाएंगे, खाएंगे, बड़ा मजा आएगा, पर लेट हो जाएंगे सोने में। और तुरंत हमने हमारा खजाना खोला और निकाली अपनी मैगी। इधर आओ बेटी, इधर आओ। आप सोच रहे होंगे क्या किया, बिना पानी के अगर उसको गैस पे रख देता तो वो जल जाती, इसीलिए पहले पानी डाला। पिछली बार मैं पानी डालना भूल गया था, जला दी थी एक बार। तो आज हम आपको सिखाएंगे मैगी बनाना। जी हाँ, हमारी आज की कोचिंग क्लासेस में, सॉरी COOKING क्लासेस में है मैगी। पहले एक प्लेट प्यार से रख देनी है, मैगी का पैकेट खोलना है, उसमें से निकलेगा मसाले की लड़ी। लड़ी के काटने के लिए एक कैंची लाएं, कैंची से मैगी के मसाले को प्यार से काटें ताकि उसको लग ना जाए, क्योंकि वही तो टेस्टी है ना।
फिर मैगी में से मेरा एक आधा था और एक पूरा था। आधा पिछली बार का था, ये पूरा है। मुझे इस आधे और पूरे को मैगी के पानी में डाल देना है जो थोड़ी देर से उबल रहा है। इसके पानी उछल सकता है तो इसको बहुत ही प्यार से और ध्यान से डालें। फिर मुझे याद आया कि मुझे इसमें एक्स्ट्रा जो मैगी का मसाला आता है वो भी डालना पड़ेगा, तो वो पैकेट हम लेके निकल गए अपने खजाने के डब्बे से। थोड़ी देर हमारी मैगी ने थोड़ा सा चिड़चिड़ किया और इस चिड़चिड़ के धुन पे हमने थोड़ा सा डांस किया, तिनक दिनक दिन ताना ना। और फिर समय आ गया था असली मैगी का काम करने का।
तो
मसाले के पैकेट को प्यार से काटा और उसको रखा वापस हमारी प्लेट में। फिर हमारा मैगी मसाले का जो एक्स्ट्रा पैकेट था उसको काटा। इतने में हमने ध्यान दिया कि हमारी मैगी अब कुछ ज्यादा ही चिड़चिड़ कर रही है, ये चिड़चिड़ के गुस्से में फट जाए इससे पहले इसका गैस हमने थोड़ा कम कर दिया। थोड़ी शांत रहो बेटी, इतनी आग बबूला नहीं होती। और मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कि मेरे आसपास कोई बेवजह का गुस्सा करे, तो हम थोड़ी सी फोक लाए और उससे इसको सजा दी, चुभाया थोड़ा सा इसको, ताकि इसको समझ आए कि इसने गलती करी और ये दोबारा आग बबूला होने की कोशिश भी ना करे हमारे सामने। पर सही बताऊं तो इसको पूरी ओखी हमने डाली थी और चम्मच से ऐसे इसलिए हिला रहे हैं ताकि हम सुपुड़ करके पूरी की पूरी खा पाए, कटी हुई मैगी नहीं। और सब कुछ सही चल रहा था, नींद में कुछ खराब नहीं किया था, इसलिए मैंने थोड़ा सा डांस किया। फिर आ गई थी फैसले की घड़ी और मैगी मसाले का पैकेट हमने लेके काम पे लग गए थे। और सुबह उठ के मम्मी को पूरा कचरा ऐसा देखने को ना मिले, इसलिए पहले हमने हमारा मसाले का पैकेट पैक किया और फिर उसके बाद पूरी की पूरी मैगी पैक करके जगह पे रखने चले गए। और फिर खोला खजाने का डब्बा, जहां पे मैगी के अलावा ज्यादा कुछ खजाना रखा नहीं है, उसको उसकी जगह पे रखा और शटर को कर दिया। फिर हमने सोचा मैगी में मसाला डालने से पहले थोड़ा सा बटर डाल लेते हैं, अटरी बटरी डिलीशियस हो जाए। पर देखा तो फ्रीजर में बटर खत्म हो चुका था। बड़ा दुख हुआ मुझे, रात के बारह बजे रोने का मन कर रहा था। और फिर वही रोज का डायलॉग बोलकर हम लग गए अपने काम पर, कोई बात नहीं। फिर बड़े ही प्यार से हमारी टू मिनट की मैगी को, जो कि दस पंद्रह मिनट हो चुका था, उसमें उसका मसाला डाला और फिर उसको बहुत ही प्यार से हिलाया, क्योंकि मसाला मिलेगा नहीं तो स्वाद खिलेगा नहीं। फिर मसाला इतनी जोर से हिलाया जैसी मेरी मैगी से कोई पर्सनल दुश्मनी है, पर दुश्मनी नहीं है मेरी बेटी, मेरे को बहुत ज्यादा भूख है पर्सनल वो भी। फिर हमने ध्यान दिया कि पानी तो उड़ चुका है और अब शायद ये जो बर्तन है वो जलने लगा है, तो तुरंत जल्दी से हमने गैस कर दिया कम, ताकि सिर्फ मैगी बने, बर्तन ना जले, वरना सुबह डांट पड़ सकती है। और अब आ गया था मैगी को परोसने का टाइम, और बड़े ही प्यार से मैगी को अपने बर्तन में धप करके डाल दिया और पूरा का पूरा पानी भी नितार दिया, क्योंकि मसाला तो असली पानी में ही होता है ना।
फिर हमने जल्दी से हमारे मैगी के बर्तन में पानी भर दिया थोड़ा सा, जिससे कि कल धोने में मम्मी को ज़्यादा दिक्कत ना हो, तो अपने मजे करें, साथ में मम्मी को दिक्कत ना दे। और उसके बाद हमने हमारी मैगी मजे से खाई विनलैंड सागा सीजन टू का नया एपिसोड देखते हुए।
देखते देखते प्लेट ऐसी चमका दी कि धोने की भी जरूरत ना पड़े, पर धोना तो पड़ेगा। और टाइम हो चुका था साढ़े बारह है भगवान, कल संडे ज्यादा ना सो जाऊं मैं। और चलो अब मैं जाता हूँ सोने। अब देखो कल संडे को कितना काम खराब करूंगा, क्योंकि संडे का सोच के ही नींद आ जाती है। बाकी लाइक करें, सब्सक्राइब करें, धन्यवाद, गुड नाइट।